हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम देखेंगे Lottie animations क्या होते हैं और उन्हें कैसे यूज करते हैं। तो बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं, उससे पहले इंट्रो चला लेते हैं। तो चलिए अब समझते हैं हम Lottie animations को यूज़ कैसे करते हैं, पर उससे पहले हम ये समझते हैं हम Lottie animations को यूज़ क्यों करते हैं। तो चलते हैं पावर पॉइंट में और इसको डिस्कस करते हैं। तो चलते हैं पावर पॉइंट में। तो देखिए, अगर हम बहुत ही सिंपल टर्म्स में बात करें, अगर आपको अपने एप्लीकेशंस में कुछ एनिमेशंस अप्लाई करने हैं तब हम यूज़ करते हैं इस Lottie animations पैकेज का। और ये हमें किस टाइप के एनिमेशन प्रोवाइड करता है वो मैं आपको यहाँ पे वीडियो प्ले करता हूँ। देखिए, ये हमारा पहला एनिमेशन, ये हमारा दूसरा एनिमेशन, ये हमारा तीसरा एनिमेशन, इसके बाद ये चौथा और लास्ट में एक और एनिमेशन हमने यूज़ किया है। और ये पैकेज हमें बहुत सारे एनिमेशन प्रोवाइड करता है, यहाँ पे मैंने बहुत कम ही यूज़ किए। ओके, तो चलिए अब डिस्कस करते हैं कि हम इन एनिमेशंस को अपने प्रोजेक्ट में यूज़ कैसे करेंगे। देखिए, इन एनिमेशंस को यूज़ करने के लिए सबसे पहले आपको ये एनिमेशन डाउनलोड करना होगा। अब ये एनिमेशंस आप डाउनलोड कहाँ से करोगे? सिंपली आपको जाना है Lottie फाइल्स वेबसाइट पे और वहाँ आपको बहुत सारे एनिमेशन शो अप हो जाएंगे। इनमें से आप कोई भी एनिमेशन डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद आपको अपने प्रोजेक्ट के अंदर एक फोल्डर बनाना होगा जिनके अंदर आप ये सारे एनिमेशन प्लेस करोगे। और उसके बाद इस फोल्डर को सिंपली आपको डिफाइन करना होता है अपने pubspec.yaml में एसेट्स के अंदर। ओके, तो ये कंप्लीट हो गया हमारा फर्स्ट पार्ट। उसके बाद अगर आपको इन एनिमेशंस को अपने प्रोजेक्ट में यूज करना है तो सबसे पहले आपको ये पैकेज गेट करना पड़ेगा जिसका नाम है हमारा Lottie। देन उसके बाद आप इसे एप्लीकेशन में यूज कर सकते हो। तो इनको यूज करने के लिए आपको सिंपली टाइप करना है lottie डॉट एसेट और इसके अंदर अपना एनिमेशन पास ऑन कर देना। उसके बाद ये कुछ प्रॉपर्टीज हैं जिनको आप डिफाइन कर सकते हो। पहला, आपकी एनिमेशन की हाइट कितनी होनी चाहिए, विड्थ कितनी होनी चाहिए और आपका एनिमेशन रिपीट होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। मतलब एक बार अगर आपका एप्लीकेशन पूरा रन हो गया उसके बाद अगर आप चाहते हो ये लूप करे तो सिंपली इसको ट्रू कर दीजिए। उसके बाद रिवर्स प्रॉपर्टी क्या होती है, देखिए हमारा एनिमेशन जीरो से स्टार्ट हुआ और वन तक गया। अब आप चाहते हो ये वन से रिवर्स हो जीरो की तरफ तो सिंपली आप इसे ट्रू कर दीजिए। ओके, देन लास्ट में हमारी फिट, आप इसकी फिट कैसे डिफाइन करना चाहते हो, आप इसमें कवर, फिल, कंटेन और जितनी भी हमारी इमेजेस की सेम फिट होती है आप इसमें प्रोवाइड कर सकते हो। ओके, तो अब चलते हैं वी एस कोड पे और देखते हैं इसको कैसे यूज करते हैं। तो चलते हैं वी एस कोड पे। तो चलिए अब अपने एनिमेशंस को हम यूज़ करते हैं। पर मेरे भाई उससे पहले आपके पास पैकेज होना चाहिए जो एनिमेशंस को रन करेगा और दूसरा आपके पास एनिमेशन होना चाहिए जिसको आप रन कराना चाहते हो। तो सबसे पहले अपना पहला पार्ट कंप्लीट करते हैं जो कि हमारा पैकेज डाउनलोड। उसके बाद हम अपना एनिमेशन डाउनलोड करेंगे। तो पैकेज गेट करने के लिए आपको विजिट करना है अपना pub डॉट डेव साइट पे और वहाँ आपको टाइप करना है Lottie। यहाँ आपको जो पहला पैकेज शो होगा जिसकी पॉपुलैरिटी अप्रॉक्स 99% होगी, इसको आपको गेट करना है। तो इसको करते हैं क्लिक। तो देखिए यहाँ सिंपली आपको नेम और वर्जन नंबर कॉपी करना है और उसके बाद अगर आपकी इस पैकेज से कोई भी हेल्प हुई हो तो सिंपली आप इस क्रिएटर को सपोर्ट कर सकते हो इस लाइक बटन को हिट करके। उसके बाद चलते हैं अपने वापस वी एस कोड में और यहाँ पे आपको pubspec.yaml के अंदर आना है और इस पैकेज को यहाँ पे सिंपली गेट कर लेना है। तो ये कंप्लीट हो गया हमारा फर्स्ट पार्ट। अब हमें क्या करना है, अपने एनिमेशन को डाउनलोड करना है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अपने फेवरेट ब्राउजर पे आपको विजिट करना होगा Lottie फाइल्स वेबसाइट को। तो इसको मैं करता हूँ ओपन।
तो ये आपको कुछ इस टाइप से शो होगा इसका इंटरफेस। तो यहाँ पे आप जो भी एनिमेशन यूज करना चाहते हो सिंपली सर्च बार में टाइप कर दो। अगर यहाँ पे आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा तो कोई इशू वाली बात नहीं, आप यहाँ जाना डिस्कवर पे और यहाँ आपको क्लिक करना है फ्री एनिमेशन पे। इसके बाद यहाँ पे आपको पॉपुलर वंस, न्यूएस्ट या ओल्डेस्ट जो भी आप यूज़ करना चाहते हो वो यूज़ कर सकते हो। देखिए ये हमारे बहुत सारे एनिमेशन आपको शो अप होंगे। अब इनमें से आप जो भी यूज़ करना चाहते हो उसको आपको डाउनलोड करना है। तो मान लीजिए अगर आप ये वाला एनिमेशन यूज़ करना चाहते हो तो सिंपली इस पर क्लिक करना है और यहाँ टॉप राइट पे आपको डाउनलोड की बटन मिलेगी, यहाँ से आपको lottie json डाउनलोड कर लेना और उसके बाद ये आपका डाउनलोड हो जाएगा। देन हमें क्या करना है, अपने प्रोजेक्ट के अंदर एक फोल्डर बनाना है जिसके अंदर हम इस एनिमेशन को प्लेस करेंगे। तो यहाँ पे मैंने पांच एनिमेशन यहाँ से पहले ही डाउनलोड कर लिए हैं और उनको अपने फोल्डर में प्लेस कर दिया। ओके, तो अब चलते हैं अपने वीएस कोड पे। देखिए यहाँ मैंने क्या किया, सबसे पहले तो अपना एक फोल्डर बनाया है इस प्रोजेक्ट के अंदर जिसका नाम है हमारा एनिमेशन और इसके अंदर हमारे वो पांचों एनिमेशन है, ये देखिए। ओके, देन उसके बाद जो हमारी pubspec dot yaml होती है इसमें आपको एसेट्स के अंदर आपको डिफाइन करना है इस फोल्डर को। देखिए ये रहा हमारा एसेट्स और ये हमने अपना फोल्डर डिफाइन कर दिया और यहाँ पे आपको सेम फोल्डर का नेम प्रोवाइड करना है जो आपने यहाँ पे डिफाइन किया। ये देखिए मैंने यहाँ पे एनिमेशंस फोल्डर डिफाइन किया है और यहाँ पे मैंने वही सेम नाम टाइप किया। उसके बाद यहाँ पे आपको स्लैश जरूर लगाना है। ओके, तो ये कंप्लीट हो गया हमारा दूसरा पार्ट। अब हम देखते हैं कि इन एनिमेशन को यूज कैसे करेंगे। तो इसको करते हैं यहाँ से क्लोज। तो चलिए अब समझते हैं अपने कोडिंग पार्ट को। देखिए टॉप पे हमने दो लिस्ट बनाई है जिनको हम यहाँ नीचे यूज करने वाले हैं, एक हमारा टाइटल और दूसरा हमारा डिस्क्रिप्शन। ओके, देन उसके बाद बॉडी के अंदर यूज किया हमने अपना page view dot builder widget ताकि हम यहाँ पे मल्टीपल पेजेस क्रिएट कर पाए जिनके अंदर हम अपना अलग अलग एनिमेशन यूज करने वाले हैं। ओके, देन इसके बाद आइटम काउंट प्रॉपर्टी इसमें फाइव डिफाइन कर दिए और आइटम बिल्डर के अंदर कि आप यहाँ पे कैसा यूआई पार्ट शो कराना चाहते हो वो आप इसके अंदर पास कर दीजिए। तो यहाँ पे हमने क्या किया, सिंपली अपना कॉलम विजिट बनाया ताकि हम यहाँ पे अपने विजिट्स को वर्टिकल फैशन में अलाइन कर पाए। और यहाँ पे हमने यूज किया अपना lottie पैकेज। इसको यूज करने के लिए हमने क्या किया, हमने सिंपली टाइप किया lottie डॉट एसेट। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको टाइप करना है जो भी आपका फोल्डर का नाम है, देन आपको स्लैश देना है। उसके बाद आपको अपने एनिमेशन का नेम यहाँ पे पास करना है। तो जब इंडेक्स की वैल्यू यहाँ पे जीरो होगी तो हमारी overall value one dot JSON आने वाली। तो यहाँ मैं आपको शो करता हूँ, देखिए ये रहा हमारा पहला एनिमेशन। उसके बाद जब हमारा इंडेक्स वन होगा तो ओवरऑल वैल्यू हमारी वन प्लस वन टू हो जाएगी, तब हमारा ये वाला एनिमेशन शो अप होगा। और ऐसे ही जब हमारे इंडेक्स की वैल्यू इंक्रीज होगी तब आपको थ्री, फोर और फाइव एनिमेशन शो अप हो जाएंगे। देन उसके बाद जो हमारी हाइट प्रॉपर्टी होती है कि आप अपना lottie animation कितने हाइट का चाहते हो, उसमें थ्री हंड्रेड पास किया। देन हमने रिवर्स यहाँ पे ट्रू कर दिया, मतलब हमारा एनिमेशन जीरो से वन की तरफ जाए और फिर वापस वन से जीरो की तरफ आ जाना चाहिए। देन हमने रिपीट को ट्रू कर दिया, मतलब जो भी हमारा एनिमेशन है वो इनफाइनाइट टाइम्स रन होगा। देन उसके बाद सिंपली फिट को डिफाइन किया, box fit dot cover. Okay, then simply अपने यहाँ पे हमने दोनों टेक्स्ट यूज किए हैं जो ऊपर टॉप पे हमने लिस्ट बनाई, पहला तो हमारा टाइटल और दूसरा हमारा डिस्क्रिप्शन। ओके, तो अब इसको करते हैं सेव। देन अपने lottie animation यहाँ पे आपको शो अप हो जाएंगे। तो ये देखिए अगर हम पेजेस को स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे आपको अलग अलग एनिमेशन अपने शो अप होंगे। ये देखिए।
ये रहा हमारा चौथा एनिमेशन और ये रहा हमारा पांचवा एनिमेशन। ओके, और अगर आप इन एनिमेशंस को अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज करना चाहते हो तो lottie फाइल जो हमारी वेबसाइट थी वो आपको ये फंक्शनैलिटी प्रोवाइड करती है। ओके, तो अगर हम इस वीडियो को रैप अप करें कि lottie animations को हम कैसे यूज़ करेंगे, सबसे पहले आपको पैकेज ऐड करना है, उसके बाद जो भी एनिमेशन आप यूज़ करना चाहते हो अपने प्रोजेक्ट के अंदर एक फोल्डर बनाना है, उसके अंदर वो प्लेस करना है। देन इस फोल्डर को आपको अपने pubspec.yaml में एसेट के अंदर डिफाइन करना है। उसके बाद सिंपली आपको टाइप करना है lottie डॉट एसेट और अपना एनिमेशन उसके अंदर सबसे पहले पास करना है। देन उसके बाद आप इसकी और प्रॉपर्टीज भी डिफाइन कर सकते हो, जैसे कि हाइट, रिवर्स, रिपीट और फिट। ओके, तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो समझ में आएगी। बाकी मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए see you friends, till then be safe and keep learning.